नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे channel Indian vlogger Naresh Kumari में। आप लोग कैसे हैं? ये तो हम सब जानते हैं कि शनिवार के दिन शनिदेव को तेल चढ़ाया जाता है, लेकिन क्या आप ये जानते हैं शनिदेव को तेल क्यों चढ़ाया जाता है? आज हम आपको इस वीडियो में ये बताएंगे कि शनिदेव को तेल क्यों चढ़ाया जाता है, इसके पीछे क्या मान्यताएं हैं। शनिवार के दिन सुबह से ही तेल दान मांगने वाले और शनि पर तेल का अभिषेक करने वाले लोग मिल जाते हैं। ग्रहों में शनिदेव को कर्मों का फल देने वाला ग्रह माना गया है। शनिदेव एकमात्र ऐसे देव हैं जिनकी पूजा लोग डर की वजह से करते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। शनिदेव न्याय के देवता हैं जो इंसान को उसके कर्मों के हिसाब से फल देते हैं। अक्सर देखा गया है कि शनिवार के दिन शनिदेव को तेल चढ़ाया जाता है और सरसों के तेल का ही दीपक भी जलाया जाता है। तेल और शनि के बीच क्या संबंध है? ऐसा क्यों है कि शनिदेव को तेल चढ़ाया जाता है? शनिदेव को तेल चढ़ाने के पीछे दो पौराणिक कथाएं प्रचलित हैं। पहली कथा का संबंध रावण से है। शनिदेव को तेल चढ़ाने के लिए ये पौराणिक कथा काफ़ी प्रचलित है। माना जाता है कि रावण अपने अहंकार में चूर था और उसने अपने बल से सभी ग्रहों को बंदी बना लिया था। शनिदेव को भी उसने बंदी गृह में उल्टा लटका दिया था। उसी समय हनुमान जी प्रभु राम के दूत बनकर लंका गए हुए थे। रावण ने अहंकार में आके हनुमान जी की पूज में आग लगवा दी थी। इसी बात से क्रोधित होकर हनुमान जी ने पूरी लंका जला दी थी। लंका जल गई और सारे ग्रह आज़ाद हो गए। लेकिन उल्टा लटका होने के कारण शनिदेव के शरीर में भयंकर पीड़ा हो रही थी और वह दर्द से कर्रा रहे थे। शनिदेव के दर्द को शांत करने के लिए हनुमान जी ने उनके शरीर पर तेल से मालिश की थी और शनिदेव को दर्द से मुक्त किया था। उसी समय शनिदेव ने कहा था कि जो भी व्यक्ति श्रद्धा भक्ति से मुझ पर तेल चढ़ाएगा उसे सारी समस्याओं से मुक्ति मिलेगी। तभी से शनिदेव पर तेल चढ़ाने की परंपरा शुरू हो गई थी। दूसरी कथा के अनुसार एक बार शनिदेव को अपने बल और पराक्रम पे घमंड हो गया था, लेकिन उस काल में भगवान हनुमान के बल और पराक्रम की कीर्ति चारों दिशाओं में फैली हुई थी। जब शनिदेव को भगवान हनुमान के बारे में पता चला तो वह भगवान हनुमान से युद्ध करने के लिए निकल पड़े।
जब भगवान शनिदेव हनुमान जी के पास पहुँचे तो देखा कि हनुमान जी एक शांत स्थान पर अपने स्वामी श्री राम की भक्ति में लीन बैठे हैं। शनिदेव ने उन्हें देखते ही युद्ध के लिए ललकारा। जब भगवान हनुमान ने शनिदेव की युद्ध की ललकार सुनी तो वह शनिदेव को समझाने पहुंचे, लेकिन शनिदेव ने एक बात न मानी और युद्ध के लिए अड़ गए। इसके बाद हनुमान जी और शनिदेव के बीच घमासान युद्ध हुआ। युद्ध में शनिदेव हनुमान जी से बुरी तरह हारकर घायल हो गए, जिसके कारण उनके शरीर में पीड़ा होने लगी। इसके बाद भगवान ने शनिदेव को तेल लगाने के लिए दिया, जिससे उनका पूरा दर्द गायब हो गया।
इसी कारण
शनिदेव ने कहा कि जो मनुष्य मुझे सच्चे मन से तेल चढ़ाएगा, मैं उसकी सभी पीड़ा हर लूँगा और सभी मनोकामनाएं पूरी करूँगा। इसी कारण तब से शनिदेव को तेल चढ़ाने की परंपरा की शुरुआत हुई। शनिवार का दिन शनिदेव का दिन होता है और इस दिन शनिदेव पर तेल चढ़ाने से जल्द आपकी मनोकामनाएं पूर्ण होती है। तो दोस्तों, कैसी लगी आप लोग को मेरी ये वीडियो, प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। अगर आप लोग को मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, शेयर करना और हाँ, मेरे चैनल पर अगर आप लोग नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और साथ में जो घंटी नज़र आ रही है उसे भी दबा दीजिएगा, जिससे कि मेरी सभी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे।